दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का डीआर एजुकेशन के इस यूट्यूब चैनल पर। देखिए दोस्तों, dsssb ने एक बड़ी खुशखबरी दे दी है। अभी जून 2022 के अंदर dsssb चार अलग अलग पोस्ट कोड और चार अलग अलग पोस्ट के कंबाइंड फॉर्म में जो एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाने जा रहा है उसका एक नोटिस जारी किया है, जिसमें अलग अलग डेट आपकी मेंशन की हुई है, यानी एक एग्जामिनेशन स्केड्यूल जो अभी अभी कुछ देर पहले dsssb की Official Website पे जारी किया गया है। उस नोटिस के अंदर कौन कौन सी पोस्ट शामिल हैं और कब आपके एग्जामिनेशन किस किस तिथि को होने वाले हैं, वो सब कुछ आपको डिटेल से इस वीडियो में जानने को मिलेगा। इसके साथ साथ में दो इंपॉर्टेंट नोटिस जो अलग अलग पोस्ट कोड से जुड़े हुए हैं वो भी शेयर करूंगा आप सभी के साथ, जो अभी अभी कुछ देर पहले dsssb की Official Website पर जारी किए गए हैं। तो वीडियो को एंड तक देखना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि dsssb से जुड़ी हुई जितने भी लेटेस्ट अपडेशन है, इन्फॉर्मेशन वो सबसे पहले आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगी। देखिए, अब चलते हैं उस एग्जामिनेशन स्केड्यूल की तरफ जो आज की ही डेट में जारी किया गया है। डेट यहाँ पे आप देख सकते हैं 27/5/2022 लिखा हुआ है, नोटिफिकेशन ऑफ ऑनलाइन एग्जामिनेशन जो कंबाइंड फॉर्म में होंगे of the various post codes of various department schedule in the month of June 2022। यहाँ पे आप देख सकते हैं डेट, डे एंड एग्जामिनेशन, कब आपका एग्जाम होगा, किस डेट को होगा, वो यहाँ पे मेंशन किया गया है। 20 जून 2022 सोमवार के दिन यानी मंडे को पहली और दूसरी शिफ्ट के अंदर एडवर्टाइजमेंट नंबर चार बटे दो हज़ार बाईस और पाँच बटे दो हज़ार बाईस, पोस्ट कोड है आठ सौ चार बटा बाईस और उसके बाद है आठ सौ पाँच बटा बाईस। पोस्ट है असिस्टेंट इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की, इसके अलावा legal assistant, assistant law officer की। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं 22 जून 2022 को यानी बुधवार के दिन पहली, दूसरी और तीसरी शिफ्ट के अंदर यहाँ पे एडवर्टाइज नंबर दो बटे दो हज़ार बाईस और पोस्ट कोड है आठ सौ दो बटा दो हज़ार बाईस। यहाँ पे आप देख सकते हैं पोस्ट का नाम जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल या सेक्शन ऑफिसर इलेक्ट्रिकल, इसका एग्जाम है। इसके अलावा यहाँ पे 27, 28 और 29 जून 2022 तीनों शिफ्ट में यहाँ पे देखिए पहली, दूसरी और तीसरी शिफ्ट के अंदर एडवर्टाइजमेंट नंबर एक बटा दो हज़ार बाईस और पोस्ट कोड है आठ सौ एक बटा दो हज़ार बाईस। यहाँ पे पोस्ट का नाम देख सकते हैं जूनियर इंजीनियर सिविल या सेक्शन ऑफिसर सिविल, इनका एग्जामिनेशन होगा। यहाँ पे देखिए लिख भी रखा है name of organisation, name of the organisation and department. यहाँ पे देख सकते हैं combined examination of vacancies in various department या ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, तो आपका डिफरेंट डिफरेंट डेट्स को यानी 20 जून, 22 जून, 27, 28 और 29 जून 2022 को इन सभी पोस्ट के जो एग्जामिनेशन है वो कंबाइंड फॉर्म में होने वाले हैं। तो ये तो था एक एग्जामिनेशन स्केड्यूल वाला नोटिस। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं आज की डेट में एक नोटिस जारी किया गया है। पोस्ट है टीजीटी संस्कृत मेल की, पोस्ट कोड है चौवन बटा इक्कीस। सेकेंड एंड फाइनल अपॉर्चुनिटी है इन कैंडिडेट्स के पास कि वो 27 मई से लेकर के 31 मई 2022 के बीच में अपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड रिमार्क्स में बताए गए हैं वो अपनी अपनी प्रोफाइल पे जा करके अपलोड कर दें। यहाँ पे तीन कैंडिडेट शामिल हैं जिनके रोल नंबर मेंशन किए गए हैं। और यहाँ पे एक चीज़ और बताई गई है कि अगर इन कैंडिडेट्स ने इस स्टेपिलिटी टाइम के अंदर जो यहाँ पे बताया गया है वो अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं करते तो इनका जो कैंडिडेचर है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा, कोई भी इनको अदर अपॉर्चुनिटी नहीं दी जाएगी। ठीक है, तो ई डोजर लिंक इनकी प्रोफाइल पे एक्टिवेट रहेंगे 27 मई से लेकर के 31 मई 2022 तक कि वो अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं जो पेंडिंग रह गए वो जल्दी से जल्दी अपलोड कर दें। इसके अलावा देखिए ये कोरिजेंडम नोटिस है, यानी शुद्धिकरण वाला नोटिस है। पोस्ट है पीजीटी फिजिक्स मेल की, पोस्ट कोड है तीस बटा बीस। देखिए इसका रिजल्ट नोटिस था, रिजल्ट नोटिस जो जारी किया गया था dsssb के द्वारा, उसमें कुछ चेंजमेंट किया गया है। क्या चेंजमेंट किया गया है देखिए, ओबीसी कैटेगरी में रोल नंबर ये है, इसे इस रोल नंबर पे प्लेस कर दिया गया है, यानी कंसीडर ये होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हो ओबीसी कैटेगरी रोल नंबर ये है, तो उसको इस रोल नंबर से रिप्लेस किया गया है। एस सी कैटेगरी का ये रोल नंबर है, उसको इस रोल नंबर से चेंज किया गया है, यानी शुद्धिकरण है वो किया गया है इस नोटिस के अंदर। Rest of the contents of the result notice number पैंसठ डेटेड चौदह बारह दो हज़ार इक्कीस will remain the same, और बाकी वैसा का वैसा है। और ये है अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से कुछ रोल नंबर हैं जिनमें चेंजमेंट किया गया है। तो ये तीन नोटिस थे जो आज के दिन अभी तक dsssb की Official Website पे जारी किए गए थे, जो आप सभी के साथ शेयर करने थे। वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो वीडियो को जरूर से जरूर लाइक कर देना, और आगे ऐसी latest updation and important information पाने के लिए चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much.